नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि ओफरेट ओजड टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, ओफरेट ओजड टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और ओफरेट ओजड टैबलेट की वज़े से क्य साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि ओफरेट ओजड टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, ओफरेट ओजड एक ब्रैंड नेम है, ओफरेट ओजड टैबलेट के अंदर दो एंटिबायोटिक दवाओं का कॉम्बिनेशन हो ओफरेट ओजड टैबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टिरियल इंफेक्शन और पेरासितिक इंफेक्शन होने पर किया जाता है। इंफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर, पेशाब में इंफेक्शन होने पर, महिलाओं की वजाइना में इंफेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इंफेक्शन होने पर भी डॉक्तर ओफरेट ओजेड टैबलेट को लेने की सल इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इनफेक्शन होने पर भी डॉक्तर ओफरेट ओजेड टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। साइड इफेक्श की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में ओफरेट ओजेड टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्श नहीं होते हैं। सिर्दर्द होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्श ओफरेट ओजेड टैबलेट की वज़े से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की ओफरेट ओजेड टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। ओफरेट ओजेड टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर ओफरेट ओजेड टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। ओफरेट ओजेड टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि ओफरेट ओजेड टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डाइबिटीज होने पर ओफरेट ओजेड टैबलेट को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है। क्योंकि ओफरेट ओजेड टैबलेट ब्लड शुगर के लेवल को कम कर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीरित व्यक्तियों में ओफरेट ओजेड टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है। Offred OZ Tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए, जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Offred OZ Tablet को लेने की सला दी है क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक Offred OZ Tablet को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टिंस हो सकता है और एंटिबायोटिक रेजिस्टिंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और Offred OZ Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए आपको Offred OZ Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए Offred OZ Tablet का सेवन करना recommended नहीं है अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि Offred OZ Tablet स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं इसलिए ज्यादातर डॉक्टर स्तनपान करा रही महिलाओं को Offred OZ Tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Offred OZ Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं